नादान ना समझ इनसानी जिन्दगी के दो पहलू हैं जिसे हम सब अच्छे से जानते हैं लेकिन आज इनसान खुद को सबसे जादा समझदार समझने लगा है जिन्दगी का असली मता तो नादानी और नासमझी में ही हैं आएए ज्यादा बातें ना करते हुए हम कुछ शेरो शायरी नादानी और नासमझी पर करते हैं मेरी जिन्दगी को ना समझ वो ऐसी किताब बना गया नादान खुद पढ़ भी ना सका और ना ही किसी और को पढ़ने दिया चलते जा रहे हैं हम तेरी इबादत को बिस्मिल्ला करके तू समझे तो भी क्या और ना समझे तो भी क्या हालातों को अमली जामा पहना कर निचोड लेना हमारी फितरत में नहीं वरना क्या तुम ना समझ और हम नादान होते उफ ये काबिले हजम नहीं है समाम गुबार ठीके पड़ गए तेरी एक मुस्कुराहट के सामने मुझे भी ये इल्म है कि तेरी अदाएं मेरे हिस्तेदारी की मोहताज नहीं पिर भी ऐ ना समझ तु समझ लेना नादान वक्त की महरबानी ही सही दुआओं में हमारी हम दोनों ही शामिल हैं कभी मैं भी हूँ और कभी तू भी है तू झालुए पिर सुप्राइब ना क्या मुझे भी हैं धन्यवार्ण शुक्रिया थैंक्यू